नमस्कार शामद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनों आपका स्वागत है दोस्तों मैं हूँ भासकरान दुभाल और आप देख रहे हैं हस्त रेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल गो ब्लॉक्स में एक सुन्दर मेल हतेली आप पुरुष जातक है और आपकी रियल हतेली मेरे शामने बिवी चना के लिए आई हुई है थुड़ा हतेली को देखेगा आपकी जो कर्म की उंगली है भाग्यास्तान की मिडिल फिंगर ये इस प्रकार से जाती हुई और इसका टिप मुड रहा है रिंग फिंगर की तरब ये दर्सा रहा है कि बहुत जादा महिनत और बहुत जादा परिस्रम करने पर ही चीजों में सपलता मिलेगी और कई बार दोड़ा धोपे का काम भी आपको करना पड़ेगा दूसरी इस्तिति अगर हतेली में देखें तो यहां पे इस पश्ट तरी किसे राहो की रेखाई मुख्य रेखाओं को काट रही है साथ में अगर देखें इस राहो की वजोंसी जो सुक्र है जो लगजरी जीवन और सुक का मालिक है धन भी जिससे देखा जाता है इसके गरसन में आ गया है और कुपरभाव दे रहा है इसके साथ देखें तो देब गुरु ब्रस्पति भी यहां पर सनी को देख रहा है खराब इस्तिति में आ गया है उसके कारण सूर्य अपनी अच्छी उर्जा प्रवाइड नहीं कर पा रहा है और बुद्ध जो ब्यापार का मालिक है वो भी कमजोर इस्तिति में बैठ गया है और उससे सिदा सिदा दिखाई दे रहा है और यह चीजें बड़ी खराब इस्तिति में आ चुकी हैं बर्तमान में जब भी राहु इस प्रकार से आता है तो सबसे पहले यह जीवन की लकीर को काटता है तो इसका मतलब है कि सबसे पहली मुश्किल यह आती है बेक्तिके जीवन में कि कदम कदम प काटती है तो पैसे रुपे को लेके रोटी रोजगार को लेके आजीव का को लेके हर जगा उसको भयंकर उतार चड़ाव जहिलने पड़ते हैं फिर यह आपने देखा होगा मस्तिस्क की लकीर को काट रहा है तो तनाव की इस्तिति बहुत ज़्यादा आ जाती है और दिन प्रात व्यक्ति जो है चिंताओं में रहता है तनाओं में रहता है डिप्रेशन में रहता है फिर यह कहीं न कहीं जो है हिर्दे रेखाप को भी टच करता हूँ दिखाई दे रहा है तो ऐसे में रिस्ते भी बहुत ज़्यादा काम नहीं आते हैं रिस्ते दूर दूर चले जाते हैं चाहे कितने भी अच्छे रिष्टे हो समाज में आपका वो रिष्टे आपकी भरपूर मदद नहीं कर पाते हैं उनका जो चरम सुक्का भोग है उसके बीच में परस्तितियां खड़ी हो जाती है यह पहला प्रभाव है इसका अब यह देखो यहां पर गुणा के च चित्रोप से आपकी जीवन में घटनाएं घटती हैं यह आदनिक विज्ञान में आप देखें या पौरानिक विज्ञान जो सुपर विज्ञान है अमारा जो जोतिस है उसकी गणनाओं में देखें आपको एको रेट चीजें देखने को मिलेगी और विशेश कर हस्त रेखाएं आपके प्रैक्टिकल जीवन को दिखाती है इसलिए हस्त रेखाएं एको रेट हंडेट प्रसेंट होती है अपना प्रभाजा देती है कई लोग कहतें नहीं जी एस्ट्रोजी जो है यह वास्तु वो है अंक जोतिस वो है फलाना यह है लेकिन आप देखें तो आ आप करम किस से करते हैं अपनी हाथों से करते हैं निर्मान किस से करते हैं हतेलियों से करते हैं सोचने का काम भली यह मस्तिस्क करता है आपका लेकिन वो क्यों सोच सकता है कलपनाएं कर सकता है उसको मूर्त रूप देना आपकी हतेली का काम है आपकी हाथ देती है ठीक है न चल जाएकर किसमत कैसी होती है तो आप देखेगा जब यहां पर गुणा का चिन बनता है तो कुछ चीजें घटित होती है जीवन में आप नौकरी कर रहे हो तो या तो नौकरी छूट जाएगे आपकी या तो आप करेंगे भी तो बड़ी कसमकस की इस्तिति में करेंगे दस्त नुकसान होगा और आप उसको छोड़ देंगे अगर इन चीजों से आप कहीं न कहीं बच गए फिर ये भयंकर धनहाने कराता है अगर धनहाने से भी आप बच गए फिर ये करजे के दलदल में ऐसा फसा लेता है कि उस दलदल से निकलना मुस्किल होता है और लंबे ये आपकी जीवन में नहीं हुआ है तो फिर बहुत सोच समझ के रहेगा राहों के ऐसी इस्तिति है तो फिर ये क्या करता है फिर ये बाद बिबाद में फंसाता है करा किसी ने भरा किसी ने ये कोट कचरी का मामला बनाता है कभी कभी तो मैंने देखा है ऐसे लोगों के हत मेराय कराव करता है कि न तो छोडं रही होती है और नहीं जो है वह उसके पास आ रही होती है बल्कि दोनों को जो है आप कोड़ कच्री का मामला चलता रहता है और दोनों तनाव मेए रहते ऐसी स्थितियों कोई दिखाता है अगर ये भी निवा फिर और विसम्मल के रहेगा फिर ये रहस्य में बीमारी पैदा करता है पता नहीं चलता है बीमारी क्या है कहां से आई है इसका इलाज क्या है इलाजों में लाखों फोग लेता बेकती पर ठीक नहीं हो पाता है क्यूंकि राहों का जब तेरे उपर बहुत करजा हो गया है जिसके कारण आपने अपनी कार भी बीची है वो बेचना पड़ा है आपको तो इसका कारण ये है अब इसके कारण जो है जब सुक्र इसके गर्सन में आ गया है इसके प्रभाव में आ गया है तो ये देखेगा सुक्र में क्या है भयंकर जाल बन गया है ऐसी जब ये जाल बनता है तो ब्यक्ति को मानसिक परिशानियों का सामना करना पड़ता है ब्यक्तिका जिवन संकटों और कठनाईयों के बीच गुजरता है बहुत जादा मेहनत बहुत जादा परियास करने पर भी उसके परियास पूर्णता की इस्तिति में नहीं पहुचते है और अभाव की इस्तिति को ये बताता है लाग प्रियास करने पे सारे साधन होने के बावजोद भी सुक्र की अनुभूति नहीं हो पाती है ये प्रभाव देता है ये राहों से गर्सित होने पे अब यहां पर ये कोबड है ये स्रेश्ट बुद्धिमता को बताता है बेक्तिका लीकिन जब राहों की इस्तिति आये शुक्र इसमें सलगन हो जाए तो जीवन काल में ये संगर्स देता है दहनेहानी दिखाता है और तब ऐसे लोगों को जब ऐसी इस्तिति हो तो ब्यावसाई बड़ा सोच समझ कर करना चाहिए ये ब्यावसाई में नुकसान को दिखाता है और खासकर ऐसे लोगों को पार्टनर्शिप में कारे नहीं करना चाहिए और खूब मेहनत के बाद ही ऐसे लोगों के पास धन आता है अगर 42 वर्स से पहले ये चीज़ें घटित हो गई तो 42 वर्स से जीवन फिर से पटरी पे आ जाता है और 42 वर्स के बाद अगर आपके जीवन में ये चीज़ें घटित हो गई तो फिर जीवन में 56 एर से जीवन पटरी पे आता है लेकिन उतना टैम तक आपको जो है वेट करना है नहीं चमतकार होगा चमतकार भी नहीं होगा लेकिन कुछ उपाये दूँगा धीरे धीरे आपकी जीवन की जो गाड़ी है वो पट्री पे आएगी अब कुछ चीजों का आपको ध्यान रखना है एक तो जल्दबाजी में आकर कोई बहुत बड़ा decision नहीं लेना है उतावलापन नहीं दिखाना है उतावलेपन में आकर बहुत बड़े decision नहीं लेना है और भावनाओं की बशीबूत होकर बड़ा decision नहीं लेना है पहले चीजों का analysis करना है उनको प्रखना है बराबर सोचना है परिवार से भी पूरी बात करनी है तब जाके उस decision पे निरने पे आपको पूँचना है और एक बात का दियान दखना जेंसे जेंसे उम्र बढ़ेगी वेसे वेसे पीठ का दर्द है गोटने का दर्द है और कमर की problem है इसकी संभावना भी बढ़ती है तो योगा है प्रणायाम है ये चीज़ें जरूर करें अब इसके साथ ब्रेस्पती है जब सनी की तरफ देखता है चाहिए इसमें कितने भी अच्छे चिन्न हूँ जैसे इसमें है तो भी इसका फाइदा नहीं है सनी की तरफ देखना परिवार को लेकी भी चिंताइं देता है या प्रश्थितयां खड़ी करता है और ये धाया में बैठा अभी धाय सालों तक ये चिंता बनाए रखेगा इस प्रकार की इस्तित्य दे रहा है यहाँ पे कमजोर होता है तो साधर्ण अस्ता में आ जाता है तो ब्यक्ति के अंदर भी साधरनता देता है सामने ब्यक्तित्व के और ले जाता है ये इस्तित्या ये बनाता है अब यहाँ पे देखेंगे सूरे की उर्जा भी ये इसके खपत को भी कम कर रहा है तो यहाँ पे देखेंगा ऐसे में क्या होता है ब्यक्ति जो प्रियास कर रहा होता है उन प्रियासों में उसको पूरी सपलता नहीं मिल पाती है ब्यक्ति जो मेहनत करता है जो परिस्रम करता है उसका जो पूरा स्रेई उसको मिलना चाहे पूरा क्रेडिट उसको मिलना चाहे वो नहीं मिल पाता है ऐसे में बिक्ति के अंदर जो quality होती है जो योगिता होती है उस परकार से चीजें उभर कर नहीं आती है निखर के जो आने चाहिए वो नहीं आपाती है ऐसे में बिक्ति अगर ब्यापार की तरब जाता है तो ब्यापार में वो विस्तार वो फैलाओ वो नाम वो यस वो ब्राण बनकर वो नहीं उबर पाता है जिसके लिए उसने सारा कुछ दाओं पे लगा के ब्यापार में गया था है ऐसी इस्तिति हो तो ऐसी इस्तिति में ब्यक्ति अगर नौकरी कर रहा हो तो नौकरी में वो ग्रौथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए उसने अपने आपको खापा लिया हो और ऐसे में निश्चित ही एक सहजता से एक सरलता से ब्यक्ति को रास्ता नहीं मिल पाता है ये इस चीज को बताता है अब देखेगा यहाँ पे ये जब इस प्रकार से इस्तितियां होते लिए एक तो ब्यक्ति का तनाव बहुत जादा बढ़ जाता है उतार चड़ाव की इस अयामों पर सीधा सीधा प्रभाव पढ़ता है साररिक और मानसिक स्वष्थिया जीवन को जो आंत्रिक खुसाहाली है जीवन का जो उत्सा है जीवन की जो उर्जा है ये चीजें बिखराव में आ जाती है इन चीजों की ब्यक्ति को हमेशा चिंता करने पड़ती है अब करना क्या है? इन चीजों को ठीक करने पे और क्या चीजें उबर कराएंगे? उससे पहले आपने लिखा है बिजनिस भी ठीक से नहीं चल ला है और यह इसका आंसर मैंने पहले बता दिया आपको क्या मेरा फिर से वही समय आएगा कि नहीं? 100% आएगा उसको भी दिखाऊँगा पर करना क्या है? देखेगा सबसे पहले आपको ये जो इस्तिती है एक मैं बनस्पति अश्नान दे रहा हूँ राहों के कारण जो नगिटिब उर्जा आपके अंदर समाहित हो गई है बड़ी जटिल मातरा में उसको ठीक करने की एक कुछ दिनों की परकरिया है अश्नान करने की, नहाने की वो परकरिया आपको उसका पालन करना है कुछ दिनों तक उसके बाद अपने अश्ट चक्रों को उसमें से साथ मेजर जो चक्राज आपकी जीवन के है आपकी बोडी के अंदर है उनको ठीक करने के लिए आपको एक सीध में लाने के लिए क्या करना है आपको एक दिब्य सूर्य किरिया करनी है और जो रोम छिद्र आपके खुल गए है उस बनस्पति अश्नान से और उस दिब्य सूर्य किरिया से जो धीरे धीरे आपके सारिडिक चक्र है वो इस प्रकृति में मौझूद भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परसपर ताल मेल में आने की कोसिस कर रहे है उसके साथ आपको एक दिब्य योग ध्यान किरिया करनी है जिससे जो छे परतिसत आपके अनरवाय तत्व है वो एक समरूप इस्तिति में आए और नगेटिव उर्जा को बाहर करे इन चीजों का आपको ध्यान रखना है उसके टाइमिंग का पिसे इस ध्यान रखे अब बनस्पति अश्णान तो कुछ दिनों की पर करिया है लेकिन ये दिब्य सूर्य करिया दिब्य योग ध्यान करिया कम से कम तीन से चार महने तक आपको करना ही करना है और एक रूटीन बनाना है अपने जीवन का एक हिस्सा बना के चलना है आगे भी करेंगे तो बहुत अच्छा है इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं आता है बलकि चीजों में बेहतरीन इस्तिति आने सुरू हो जाती है ये जो किरियाये हैं हमारे जो रिशिमुनी है वो महान बिज्ञानिक थे उन्होंने इनका अविश्कार किया है ये चीजे इजाद की है इस पे चलिएगा मनुष्य का जीवन आस्चर जनक रोब से जादूई तरीके से बदलना सुरू होता है लेकिन आप इसकी बिदी को किस प्रकार से कर रहे है क्या इस पे आपको विश्वास है क्या आप मन से कर रहे है इसके उपर जादा डिपेंड रहते हैं चीजें तो ये मैं आपको दूँगा ये वास्त्विक रोप में करें और राहों का उपाई तो दोंगा ही दोंगा, ये तो मुख्य जड़ा है, तो ये चीजें करेंगे तो निश्चित्रोप से आपको जिवन में फायदा होगा, अब इसका नगेटिव उर्जा का प्रभाव आपकी मन पे पड़ रहा है, तो ये क्या करता है, मन को खराब करता है मानसिक परेशानिशे बेक्ति को गरसित करता है, भावकता देता है, इमोशनली बेक्ति को परेशान करता है, मन अच्छा नहीं रहता है, मन भटकता है, मन ब्याकुल हो जाता है, मन उचाट हो जाता है, काम यहां कर रहे हैं, मन कहीं और है, चिंता में पड़ा हुआ है, इस को टिक है इन चीजों को करेगा अब इन चीजों को आप करते हैं तो फिर देखिएगा यहां पे हैं अगर ध्यान से आप देख पा रहे हों हो तो इस प्रकार से आपकी हतेली में बहुत सांदर चीजें बन रही हैं लेकिन ये कम से कम साड़े तीन से चार बर्स लगाई पूरी तरह से फल देने में और 18 महने के बाद 100% कुछ न कुछ फल देना सुरों करें देखेगा एक तो व्यक्ति को अपने घर और अपनी गाड़ी का जो सुक है वो मिलेगा ही मिलेगा पूरे जीवन में कभी भी मिले लेकिन मिलेगा दूसरी बात है तीन इक्षाए आपकी बहुत बड़ी मेजर इक्षाए हैं ये बता रहा है तीन इक्षाए आपके जबरदस्त रुप में पूरे उसका संकल्प आप पूरा करेंगे पूरे मिलेगा आप तीसरे बात है ये तिरकुण होना बताता है बिक्ति बुद्धिमान अवस्ता में है कला का पार की सिदहस्त है और धनी होगा ही होगा बिक्ति के पास चरम इस्तितिका धन होगा बहुत अच्छा धन होगा बले ही बर्तमान में कितने ही गर्त में है बिक्ति और संबव है असंबव नहीं है धनवड्य बिक्तियों इस उची में अपना अस्तान बनाएगा चाए पैतरिक रोप से निर्दन है आर्थिक संपन नहीं भी है तो भी ये बताता है कि अपनी प्रतिभा के बल पर अच्छा खासा धन और बड़ी प्रसिद्य को बिक्ति हासिल करेगा फिर यहां पर देखेंगे ये बताते हैं कि देखेगा व्यापार की जो बिक्ति के अंदर समझ है बहुत गहरी है बिक्ति के अंदर और उस गहरी समझ के कारण Communication Skills के कारण अपने बल पे कुछ करने के कारण देखती जबरदस्त सपलता हसिल करेगा ठीक है ने ये इस पश्ट तरीके से बता रहा है धार्मिक भावनाई बहुत अच्छी रहेंगी इस्वर में विश्वास बना रहेंगा येस पाने की इक्षा, नेम फिम पाने की इक्षा और अपने कारियों में विस्तार पाने की इक्षा भी बहुत अच्छी रहेगी धन और येस की भोक है पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत जरूरी हो गया है और जीवन का मुख्य लक्ष भी यही दिखाई दे रहा है यहाँ पर अगर तीसरी हम चीज देखे धन कमाने की ललक बहुत ज़ादा है और दो कारणों से सफन होंगे एक कारण है कि अपने बलबोते पे कुछ करने वाला गोर्ण दोसरा कारण है कम्यूनिकेशनी स्किल्स और बुडापे में अपने हाथ का पैसा अपने पास रहेगा किसी के उपर डिपेंट रहने के आवशकता नहीं रहेगी वानी के भी धनी होंगे और जबरदस्त सपलता भी हसल करेंगे ये सोना चाए आपका हतेली में कहीं हो सरीर में कहीं हो सोना अभी धाई बरसों तक धारण न करें समस्याई बहुत ज़्यादा बिकराल रोप ले सकती है इसलिए लेने के देने न पड़ें इसलिए सोना धारण न करें इसमें कोई नग धारण किया है तो चांदी की अंगोठियों में पहने सोना जितनी मात्रा में हो अपने सरीर से अलग रखें आपके लिए इस समय डाईवर्सों तक सोना धारण करना मनिस समश्याओं को बुलाना है तो इस बात का आप दियान रखेंगे ये मैं उमीद करता हूँ यहाँ पे आपकी मनि बंद रेखाएं देखें तो इस पश्ट रूप से राज योग दिलाता हो दिखाई दे रहा है लेकिन ये राज योग आपका 56 वर्स में एक्टिवेट हो रहा है इस राज योग का लेकिन बहुत अच्छी चीजे 18 बहने के बाद चीजों में सुधार होना सुरो हो जाएगा तब तक थोड़ा सा आप उपाई करना सुरो करें यहाँ पे अगर हम देखें जन्म अस्तान से दूर बहुत बड़ी तरक्य है जन्म अस्तान में रहकर उतनी बड़ी तरक्य नहीं दिखाई दे रही है यहाँ पे अगर देखें हम अभी धन और करियर के मामले में और इस्तिर्ता है लेकिन धीरे धीरे अच्छा प्रभाव पड़ेगा क्रेटिविटी बहुत अच्छी रहेगी और यात्राओं का बड़ा लाब मिलेगा जो महतो कांचाई जीवन में है उसका बड़ा लाब मिलेगा भगवान शंकर देवादी देव महादेव आपके आरध्यदीव है और मापारवती आपकी अधिष्ठात्री देवी है जितनी जादा स्रणांकती जाएंगे जीवन में उतनी ही दिव्यता और उतनी ही भव्यता की प्राप्ति होगी एक सुखद जीवन जीने की चाहा रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयतन सील ब्यप्तित्व रहेगा इसका लाब होगा यहाँ पी देखेंगे तो निम्नमंगल थोड़ा सा खराब इस्तिति में यहाँ पी दिखाई दे रहा है थोड़ा कनफ्योजन है उलजन है और दुविदा है क्रेट कर रहा है और निर्णे लेने की जो ताकत है उसको छीन करता हुआ दिखाई दे रहा है दिख्य सूर्य किरिया में मंगल का उपाई दूँगा जरूर करेंगे आपको बहुत अच्छा फल प्राप्त होगा अगर ये प्रेक्टिकली और भी देना बैठ जाए नगेटिव प्रभाव तो नेतर रोग दे सकता है आँखों में चस्मा उगेरा पहन सकते हैं सरीर में ताकत की कमजोरे महसूस हो सकती है सरीर की जोड थोड़ा सा दर्द करना सुरू कर सकते हैं और जादा हो गया तो सरीर में कमपन की समस्या या बलड प्रेशर की समस्या आ सकती है तो मंगल का विसे इस दिहान दखे दिब्यसूर्य के लिए जरूर करें उपरी मंगल ठीक है जिसके कारण प्राक्रम बहुत अच्छा रहेगा और एनरजेटिक सोहा बना रहेगा इसके बारे में हमने बात कर ली है बे वो जहे का तनाव देता हुआ सानी दिखाई दे रहा है या कुछ न कुछ ऐसी वो जहें पैदा कर रहा है जिसके कारण तनाव रहे और सुबह उठने में आलस्या आए या उठना सके बेक्ति किसी तरह से तो इसका ध्यान रखेगा सुरे की बात महमने कर ली है हरी सबजी है हरे फल है और हरी दाले है खाने में ज़्यादा प्रियोग करें अगर पर्फ्यूम से कोई ऐलर्जी नहीं है तो चंदन का पर्फ्यूम लाएं और नहाने के बाद हमेशा अपने सरीर पे थोड़ा सा चंदन का पर्फ्यूम उसको यूज न करें एक सिंबल के तोर पे जरूर रखें और सुबह और शाम हो सके तो अगर किसी से आपने गुरु मंत्र ले रखा है जो है गाहित्री मंत्र उसका जाप जरूर करें दोनों समय निश्चित ही आपको जो ब्यापार है वो ब्यापार पूरी तरह से इस्टेबल आउस्ता में आएगा धन और करियर के मामले में पूरी अस्ताई तो आएगा इसके कारण और कहीं न कहीं जो है आपके जो पुराने दिन है वो जल्दी वापस आएंगे इस वर की बड़ी किरपा होगी अगर बात करें तो मैंने आपकी हत्यली का पूर राब इसलेशन करके आपको बता दिया है उपाई मैं विदिवत तरीके से लिख करके और ओडियो के मादिम से भीज रहा हो आप करने की कोशिस करें निश्चित ही आपको अच्छा लाब होगा इस वीडियो में बस इतना है एक नहीं वीडियो के साथ पनो पस्तित होंगा तब तक के लिए नमस्कार